विधानसभा चुनाव की तारीखें नज़दीक आती जा रही हैं, राजनीति अपने पूरे चरम पर है। एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप के साथ साथ कुछ ऐसी घटनाएँ घटित हो रही हैं जो सीधे तौर पर कानून व्यवस्था पर सवाल खड़ी करती हैं। ताज़ा घटना अभी हुई है जिसमें एक दंपत्ति नोएडा से बुलंदशहर जा रहा था, जिसमें माँ बेटियों के साथ घिनौनी हरकत की गई है। माँ बेटी के साथ गैंगरेप का मामला सामने आया है जो पूरी तरीके से कानून व्यवस्था पर गंभीर सवाल खड़ा करता है।
देखिए, हम लोग तो पहले से ही कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में आ, कानून व्यवस्था बिल्कुल नहीं रही है और ख़ास तौर से जहां मां की इज्जत थाने में लूट ली जा रही हो, नारी थाने में सुरक्षित नहीं हो, वहां पर लॉ एंड ऑर्डर का आप अंदाज लगा सकते हैं। यहाँ तक हालात हुई है कि बदायूं में जब दो दलित बच्चियों के साथ रेप हुआ और उनको उनकी हत्या करके उनको पेड़ पर लटका दिया गया था, तो पुलिस उसका एफआईआर भी लॉन्च नहीं कर रही थी। उसमें भी मुख्यमंत्री को इंटरवीन करना पड़ा था, हस्त मुख्यमंत्री के हस्तक्षेप से एफआईआर लॉन्च होता है। आप समझ सकते हैं कि कानून की व्यवस्था उत्तर प्रदेश में क्या है।
विजय जी, जब देखा गया कि किसी बड़े पॉलिटिकल लीडर पर कोई भी टिप्पणी की जाती है, भले ही वो अशोभनीय टिप्पणी हो, तमाम उसके कार्यकर्ता बौखला जाते हैं और उस व्यक्ति की गिरफ्तारी नहीं होती है तो लखनऊ में उसके कार्यकर्ता उतर जाते हैं। अब उस व्यक्ति की गिरफ्तारी हो गई जो आपकी पार्टी से बिलोंग करते थे, पार्टी ने उन्हें निकाल दिया, लेकिन इस तरह की घटनाओं पर कोई भी बड़ा व्यक्ति सामने नहीं आता, कोई भी पॉलिटिकल लीडर सामने नहीं आता। क्या आम आदमी जो अगर किसी खास समुदाय वर्ग से बिलोंग नहीं करता, क्या उसकी अहमियत नहीं, क्या उसकी इज्जत की कोई वैल्यू नहीं?
देखिए, उत्तर प्रदेश में जो आज वर्तमान सरकार है उसके बारे में हम लोग क्या टिप्पणी करें। उनके जो शीर्षस्थ नेता हैं वो भी कभी बलात्कार के ऊपर ऐसे ऐसे वक्तव्य दिए हैं जो शर्मनाक रहा है, एक तरह से अपराध को बढ़ावा देने का रहा है। तो ऐसे में उत्तर प्रदेश की जो हालात है और उत्तर प्रदेश के जो नेता हैं उनके बारे में क्या टिप्पणी किया जाए। उनको तो राजनीतिक रोटी सेकनी है, राजनीति में जहां लाभ होता है उनको दिखाई देता है वहां वो लोग हस्तक्षेप करते हैं।